तो ये गाइस, वेलकम तो एक्जाम नियूज, वेलकम तो मेरे प्यारे क्लाश 10 एंड 12 एस्टुएंट्स, खासकर वो बच्चे जिनका 2023 में एक्जाम है, गाइस हाफेरली का टाइम आ चुका है और कुछ बचों के हाफेरली के एक्जाम सुरू भी हो चुके हैं, तो क्या ये हाफेरली का जो एक्जाम में तुम्हार के इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लाश तक देखना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा, जिसको हल्प से तुम मतलब, जिसकी हल्प से तुम बहुत जादा अच्छे मार्स भी गें कर पाओगे, तो स्कूल से जो भी काम मिल रहा है, अगर उन काम को देखा जाए, तो क्या उनके मार्स हमारे बोर्ड एक्जाम में इंक्लिवड होते हैं, तो इस तीज को ध्यान से समझो, हमारा जो पेपर होता है, वो होता है 80 मार्स का, है ना, सौरी, 100 मार्स का होता है, लेकिन जो रिटेन मार्स का होता है, उसको हम बोलते हैं इंटर्नल असेस्मेंट, या फिर उसको हम बोलते हैं प्रैक्टिकल के मार्स, और ये होते हैं थियोरी, थियोरी वाला पार तो तो तुम्हारी कॉपी इंक्लिवड होती है, प्लस अटेंडेंस इंक्लिवड होते हैं, इन सारी चीजों क और प्लस, तुम्हारे स्कूल में तुम्हारा जो behavior होता है, वो भी include करता है, yes, school behavior, अब तुम्हारा अगर स्कूल में behavior ही खराब होगा न, तो internal में marks जो मिलते हैं, 20 marks उसमें से मैम लोग 15 तक दे देंगे, या सर 15 तक दे देंगे, लेकिन जिन बच्चों के behavior अच्छे होते हैं ये होता है, teachers के हाथ में, teachers के हाथ में होता है, और अगर इन सारे कामों को तुम अच्छे से करोगे, तो अबसी बात है, तुम्हारे teacher तुमसे खुश रहेंगे, और 20 में से 20 marks, 90 marks, 18 marks, वो easily मिल जाते हैं, तो एक चीज़ा दखना कि तुम्हारे school में जो भी कुछ हो रहा है, वो बहुत जादा important है, और बहुत जादा marks के लिए जरूरी भी है, तो make sure इस update को जारे बच्चों के साथ share भी करना, और तुम्हारे पता है कि CBSD ने एक बार exam pattern में तीन तरह की question देने की बात कही है, कौन-कौन से इस से related वेरा जो दूसरा channel है, जिसका link description box में मिल जाएगा, या फिर i button पर आ रहा होगा, वहाँ जाकर जरूर देख लेना, वो भी वीडियो बहुत जादा important है, तो I hope आज की update जो है तुम लोगों को अच्छी लगी होगी, and अपने school से एक बार जरूर confirm करके मुझे बताओ कि क्या तुम लोगों के registration complete हो गया है, एक बार अपने school से clear क करते रहना है, और जो तुम्हारा exam है, तुम्हें पता है, February में होने वाला है, बट घबडाने के इतनी जरूरत नहीं है, क्योंकि February में तुम्हारे जो extra subject होते हैं, like music हो गया, art हो गया, computer हो गया, इन सब के exam है, और जो main subject हैं हमारा, like math, science, sht, physics, chemistry, sorry, accounts, इन सब के जो exam होंगे यह तुम्हारे March में ही होने वाला है, तुम्हें एक सब घबडाने के कोई बात नहीं है, बहुत जाता pressure लेने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे board exam होंगे, board exam से पहले तुम्हारे pre-boards होंगे, pre-boards को भी बहुत अच्छे से देना, बहुत मन लगा कर देना, और अच्छे से preparation क कर लेना, मिलते हैं फिर नहीं update के साथ नहीं वीडियो में, till then don't forget to like, share and subscribe, good luck.